वेरी वेरी गुड इवनिंग तो आल अफ यू तो जैसे कि हमारी आज मैक्रो एकनॉमिक्स के आपके साथ में सेकेंड क्लास है और फर्स्ट क्लास में हमने टाइपस ऑफ गूड्स के बारे में समझाता गूड्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया हमने एक कंजम्शन और एक हमने कैपिटल फर्स्ट क्लास होने के बाद और जो फर्स्ट क्लास जहां पर मैंने छोड़ा था आज में वहीं से इसको कंटिन्यू कर रहा हूं आज का हमारा टापिक है कि इंटरिमेडियर गूड्स क्या है और फाइनल गूड्स क्या है इसके एक्जामपल्स को भी समझना होगा हमें तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं इंटरिमेडियर गूड्स एंट फाइनल गूड्स देखिए कि आज अगर आप बात मैं करता हूं यहाँ पर इंटरिमेडियर फाइनल एक एक एक्जामपल से आपको अच्छे से समझ पाए समझ पाऊगे लेकिन यहा हाल बेसिकली आप दो मैंठर्ग के बारे में भी आप सुन लीजिए डिटेल में बाद में बात करेंगे एक मैठर्ड इसमें है हमारा इंकम मैठर जाइड सी बात है नेशनल इंकम का मतलब आप इस बात को अच्छे से जान चुके थे समझ चुके थे कि एक फैनेंशल यह मे जो हमारे residents हैं उन सभी residents की income का जो sum आएगा उस sum को हम क्या बोलेंगे national income बोलेंगे इस बात को आप अच्छे से समझ चुके हैं clear हैं तो सबसे पहले तो एक income method से तो आपका एक बास सुझ में आ गया कि income method में क्या करने वाले है income method में जितने भी लोग जो हमारे residents हैं जो उनकी income हैं हम उन सब की income का sum करने वाले हैं वो कैसे होगा वो मैं जब calculate करवाओंगा तब मैं वहाँ पर आपको इस बात पर चर्चा करूँगा और formative बताऊँगा उसका उससे पहले भी भking बहुत कुछ हमें सीकना है समझना है तो income method में तो एक बात वो सुझ़में आते हैं चलो National income निकाल रहे हैं सबों की income निकाल रहे हैं तो सब की income को add कर देते हैं यह बात समुझमें आता है लेकि National income निकालने का और भी methods है एक expenditure method है expenditure method में کون कितना खर्च कर रहा है ये method भी है national income निकालने में अब आपके मन में एक सवाल जरूर आएगा कि income method में एक बात तो सौझ में आती है कि कौन कितना कमा रहा है उसको जोड़ देंगे तो हमाई national के income आ जाएगी लेकिन कौन कितना खर्च कर रहा है इससे कैसे national income आ जाएगा और जबकि आप देखींगे answers आपके different नहीं होगे आप किसी भी method से जाएगे आपका answer सेम ही होगा लेकिन अभी मैं उस चीज़ पर लेके नहीं जा रहा हूं कैसे calculate होता है उससे पहले बहुत को समझना है उस चीज़ों को मैं समझा रहा हूँ आपको कुछ ओड़े point से theory है theory में उन बातों को समझना होगा आपको इसलिए इस सारी चीज़ चर्चा में आपके है तो सबसे पहले expenditure method से कैसे आप किसी की जो है पूरे देश की आप income को calculate कर लो कि सवाल यह आपका बनता है इस समय तो बच्चे मेरी बात को आप समझेगा जैसे मान लीजिए एक example दो समझते हैं इस चीज़ को अभी सब कुछ मुझे पता है कि आप intermediate और final के उपर है मैं यहीं से उच चीज़ों को clear करूँआ सबसे पहले एक example ले लेते हैं कि मान लेजिए एक किसान है जो कि cotton produce करता है और 2000 रुपए का उसने जो है cotton produce करा clear है और उसने क्या करा cotton बनाने में उसको 2000 रुपए लगे है बनाने में 2000 रुपए लगे है इसका मतलब यह हुआ जो भी उसका cost आया है प्लस में जो भी उसका अपना profit जो उसकी आंदनीती सब कुछ मिला करके उससे रखा कि मैं 2000 रुपए में cotton दूँगा इसमें सब की income शामिल है उसके किसान की बी इंकम शामिल है जो पिछे से जिस से लाए तो उसकी बी इंकम शामिल है अब वो किसान क्या करता है वो बी को बेच देता है 2000 रुपए में तो 2000 रुपए बी को बेचा और बी ने क्या करा उससे धागा बना दिया कोटन से और उससे 3000 रुपए का उसको C को बेच दिया C ने क्या करा उस धागे से जो है कपड़ा बना दिया 45-100 रुपए का और उसने 45-100 रुपए में कंज्यूमर को बेच दिया और कंज्यूमर ने 45-100 रुपए कपड़ा जो है वो खरीत करके पहन दिया तो एक जो कंज्यूमर है उस कंज्यूमर ने बताइए एक्सपेंस कितना करा उस कंज्य प्लस में यहां पर इसे जार में और मिकली वह में के इसे प किसान की इंकम है इसमें इसे जो है जो भागा बनाया है फैक्टरी ने उसकी भी इंकम शामिल है उसके इंप्लोई का इंकम शामिल है और यहाँ पर जो है जिसने कंजूमर को बेचा उसकी भी आमदनी शामिल है तो इसका मतलब है कि अलग-अलग जा करके सबसे इंकम पूछने से अच्छा है क एक बार expenditure को ले लो उसे पीछे जितने लोगों ने कमाया उन सब की आमदनी आ जाती है तो यह जो प्रोसेस था ना इस प्रोसेस में क्या हो रहा था यह खुद यूज नहीं कर रहा था इसने आगे क्या करा पाट करा इसने भी खुद यूज नहीं किया आगे पास किया और इस इसने भी खुद यूज नहीं किया इसने भी क्या करा आगे पास किया तो जो यह आगे पास कर रहे है न यह जो प्रोसेस चल रहा है जो प्लक्षन का प्रोसेस चल रहा है अभी पूरी तरीके से पड़ियूज नहीं हुआता है यह प्लक्षन बांडरी के अंडर में था यह में इस प्रोसेस को हमां इंटरमेडियर गूर्स इन्टरमीडर गूर्स क्या है, इस नेक कपड़े को पहन लिया अब यहां पर इसके लिए यह गूर्स क्या हो गया यह फाइनल गूर्स हो गए ऊमा हुगई, कि intermediate goods और final goods क्या है? Final goods की national income के अंदर जगा होती है. क्योंकि अगर आप intermediate goods के पीछे पढ़ गए, intermediate goods के उपर होने वाले expense के पीछे अगर आप पढ़ गए, तो आपके साथ में होगा क्या? अगर आप intermediate goods के expense के पीछे पढ़ जाएंगे, तो आप ये 2000 भी ले लोगे? बोलोगे 2000 खर्चा हुआ है, खर्चा 3000 हुआ है, इसके खर्चे भी ले लोगे 5000 रुपे, अब इसके खर्चे भी ले लोगे 4500 रुपे, तो 9500 रुपे आप लोगे खर्च हुआ है, लोग की आमदनी 9500 रुपे हुई है, लेकिन क्या ऐसा वास्तिफिक में हुआ है? क्या लोग एसने पीछे क्या गांडा हजार रुपय में तो इसने यहां पर कितना कमाया 2 payer पास कर दिया यह उन्म यीय्जार घोरी यहां पर इसने कितना क hjälशान रुप होता है ना उस expense को नहीं लेते हैं क्योंकि इससे रिपिटेशन आ जाता है यह एक्चुल national income को नहीं बताता है यह ज्यादा बता देगा national income को clear है तो जब भी आप expenditure method में जाओगे तो एक बार बताइए आप final goods जो final expenditure हो रहा है final goods के situation में जो expense हो रहा है उस expense को आप लोगे यह intermediate पर जा जाकर कि भी उन expense को calculate करोगे बताइए क्या करेंगे आप finally ही आप एक बार ले लोगे तो सबका already उसके अंदर शामिल हो जाएगा तो यहां से आपको समझना होगा कि intermediate क्या है और final क्या है जब कोई goods अभी production के process में है जिसने production की boundary को cross नहीं किया जो आगे resale करने के purpose से है जिसमें अभी value addition होगा value addition मतलब 2-3,000, 1000 का addition 3-4,500 वो सारी goods जो resale करने के purpose से है जिसमें value addition होगा जो production boundary के अभी अंदर है वो situation में जो goods पड़ी हुई है उसको हम बोलते हैं intermediate goods अब आप कहेंगे सर एक्जामपल लेके बताएए कौन सा goods intermediate होता है example से आप कहेंगे तो बच्चे दुनिया के सारे के सारे goods intermediate होते हैं और वही सारे के सारे goods final goods भी होते हैं अब वो लोगो सब्सक्राइब क्या बात ही इंटर्मीडियर गूर्ट अलग अलग होता है और आप कह रहे हों कि सारे के सारे goods intermediate होते हैं और सारे सारे goods final होते हैं तो जैसे कि सास भी कभी भाहुत थी अभी नहीं थी तुनिया के जितनी सास से कभी ने बहुत थी या नहीं थी बताओ तो ऐसे जतने भी final goods हैं नंद ने यह कभी ने रिटर्मीडियर गूर्ट थे झाראशं के यह एक intermediate goods था, एक medicine बन रहा है, वो intermediate में क्यों आगे उसको बेच देगा, अब वो medical shop पर आया, उस medical shop पर भी क्या है, वो एक intermediate goods है, क्यों? क्योंकि वो भी आगे उठा करके उसको बेचे देगा, value addition करेगा उसमें, जिस rate पर आया, उस ज्यादा में बेचेगा, आगे resell करेगा, अब आपने उसको लेकर के consume कर लिया, अब वो आपके लिए final goods बना, तो वही tablet जो एक समय पर intermediate था, अब आपके लिए क्या है final, तो कोई goods intermediate है, या final goods है, यह goods की type पर depend नहीं होता है, उसकी situation पर depend होता है, कि वो किस situation में पढ़ा हुआ है, तो आपको इसके लिए न, आपको goods क नाम याद करनी जुरुत नहीं है, आपको situation को समझनी की जुरुत है, जब भी आप अपना answer करो, जब भी आप classified करो, कि goods intermediate है, या goods final है, तो उस समय आपको उस goods के उपर मत जाना, उस goods की situation में पढ़ा हुआ है, उस situation में जाना, अगर आपको लगे यह आगे resale हो रहा है, अग अगर आपको लगे value addition इसके अंदर होगा, उन सभी situation में आपके लिए वो goods क्या होगा, उन सभी situation में बोल देना आप, कि यह intermediate goods है, clear है, example के लिए जो raw material होता है ना बच्चे, जो raw material होता है, अब raw material अलगलग हो सकता है, जैसे मान लेजिए, जो दरजी कपड़ा सेलता है, उस के लिए raw material गन्ना हो गया, तो एक firm में दो चीज़े होती है, धान रखिएगा, किसी भी firm में जाएगा, दो चीज़े मिलेंगी, एक तो आप उस firm में जब नजर आप घुमाएंगी, तो एक तो raw material मिलेगा, और एक आपको machinery दिखेंगी, तो जो capital goods होती है ना, firm की मैं बात कर capital goods है, वो कभी भी वो refusator को बेचने के purpose से नहीं लाया था, वो आगे उसमें value addition भी नहीं करेगा, उसमें सारे production boundary को उसने cross कर दिया है, तो एक firm के पास में जो capital goods होता है, वो capital goods उसका final goods होता है, और जो firm के पास में raw material होता है, वो raw material intermediate goods होता है, क्योंकि उसमें अभी value addition होना ह है, वो अभी production boundary के under में है, अभी उसके अंदर जो है, इस तरीकी के process को वो अभी वो आगे continue resale के purpose से वो है, प्रिबास समझे है नहीं समझे, clear है, तो अगर आप इस तरह के समझेंगे तो आपको बहुत सारे example यहां पर clear हो जाएंगे, clear है, तो एक दरजी के पास में पढ़ चला जाएगा, बिक करके, दो रुपर धागा लगाए तो आपसे 50 रुपर चार्ज कर लेगा, raw material है उसके लिए, लेकिन उसकी जो machine है, जिससे कपड़े सिल रहा है, वो machine क्या है, वो final goods है, क्यो उसके लिए capital goods है, वो machine ठाके थोड़ी बेच देगा किसी को, समझे यह नहीं समझे आप, clear है या नहीं है, तो इस बातों को आप समझ पा रहें, चलिए, फिर यहाँ पर मैं और भी example से अभी हम clear करेंगे, फिलाल अभी जो हमने पढ़ा है, इसको समझेने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर लिखा क्या है, इतने example लेने के बाद मैं उमीद करता हूँ पाइनल गुर्स को हम बोलते हैं अंतिम वस्तु, ठीक है, नाम से इस पस्ठ हो जाता है कि अंतिम वस्तु वो जिसका अब अंत हो जाएगा, इसके आगे इसको आगे नहीं बेचा जाएगा, जिसमें मुल्ले विर्धी नहीं होगी, जिसको जो है पुन है विक्री के लिए इस्तेमाल में लाई जाएगा, जो उत्पादन परकिरिया के अंदर है, जो उत्त पादन सीमा को अभी उसने पार नहीं किया है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, उसको हम मद्दे वर्थी बस्तु, और जो गूड्स, वाईनली अपधीं अंजम्शन हो कि फाइनल गुर्ण वह स्थिए अंतिम बस्तू में बहस्तू में जिसका इस्तेमाल या तो बहुत के लिए कर लिया जाता है चैक? जा सब सबल बह적으로 होता है चैक है या फिर इनवेश्ट मेंट के लिए कर लिया कि आपको नहीं सब्सक्राइब करना है उस इंटेंशन को कहते हैं इंट्रमीडियर गूर्स क्या है एक तो इसका कंजम्शन कर लिए आता है मतलब कि उसको अउब्भोग कर लिए आता है या फिर उसका इंवेस्टमेंट हो जाता है मतलब कि उसका निवेस्ट कर दिया शुट और फिर पहले sind tabla प्लानटर मशिनरी उसी किसी फारम के अंदर वह चीजों को पडूस कर वाती है वह सारी के सारी नापका फांपाइल कुछ पार्ब खोता है तो वह प्लानटर मशिनरी इंवेश्टमेंट ही तो है मेरे बाद समझें तो फाइनल गुड्स को दो पार्ट पर रिवाट करें फाइनल गुड्स राफ़र्ट टो डोस गुड्स विचार यूज आइधर फोर कंजम्शन और फोर इन्वेस्टमेंट अंतिम वस्वें वह वस्वें होती हैं जिसका इस्तेमाल या तो उपभोग के ल सोल किसे कहते हैं जो आपके घर में मैं आपको बोलता हूं कि भीया आपके परिवार के बारे मात करता हूं आपके परिवार में कौन- zenzen इस चीज को हम वो लेंगे ऑंडियन इंदी में इसको कले परिवार ही जयंकर हम चिसको पंधनते जizar जै तो यहां पशोनख कर दो कि द जो है, confuse कर देते हैं, example के लिए मैं आपसे बोल रहा हूँ, example सुनिएगा, bread, रोटी, रोटी की बात करते हैं, रोटी बताइए, जो चपाती है, वो final goods से या intermediate goods से, रोटी, आपके जो है, जो चपाती है, वो final goods से या intermediate goods से, हाँ, क्योंकि मैंने सिर्फ यहाँ पर एक नाम दिया है, इस नाम से आप यह नहीं बता पाओगे कि यह final है, या intermediate है, अंतिम वस्तु है, मद्देवर्तु वस्तु है, आप नहीं बता सकती हो, क्यों, आपको कोई goods पर depend नहीं करता यह चीज़, यह depend करता है उसके situation पर, उसका इस्तेमाल में बताता हूँ, अभी आप बताई नहीं सकते थे कि यह वो अंतिम है वो या फिर मद्देवर्ती है, final है या intermediate है, उस चीज़ को आप बता ही नहीं सकते थे, क्योंकि कोई product पर depend चीज़े नहीं करती है, उसके use पर depend करती है, अगर hotel में अगर वो चपाती बन रह रही हैं, तो वो आपका अंतिम बस्तुव जिसको आगे आप बेचोगे नहीं, value addition होगा नहीं, उसका आप consumption कर लोगे, समझें, तो आप इस बात को समझ रहे हैं, कि कोई भी goods, कोई product ऐसा नहीं कि final है, यह intermediate है, उसके use पर जाएंगे आप, तो यह कह रहा है, कि final goods का है, like milk purchased by household, भी आप household milk purchase कर रहा है, तो बजायर सी बात हो, consumption के लिए ही कर रहा है, clear है ना, goods purchased by firm for a capital formation, capital formation कहते हैं, investment को, जो पूझी का निर्मान, ठीक हैने से पूझी निर्मान कहते हैं, capital formation को, पूझी निर्मान, जैते plant and machinery, इसे capital formation बोलेंगे, investment like machinery purchased by a firm, it must be noted that final goods are neither resold, final goods तो कभी भी बेचा, दुवारत पुरहें बेचा नहीं जाता है, no use for any further transformation in the process of production, और उसके अंदर किसी परकार का transformation नहीं होगा, मतलब कोई परकार, कोई परिवर्तन नहीं आएगा, अब आप अपने घर में कोई समार उठा के लिए आए, मैं ये बोड़ ही लेकर क्या आया, तो मैं इसमे कोई परिवर्तन नहीं होते हैं, explain the terms of intermediate goods, intermediate goods refers to those goods which are used either for resale or for further production in the same year, बात उसी साल की कर रहे हैं, उसी साल में या तो उसका उत्पादन क्या जाएगा, प्लक्शन क्या जाएगा, या उसको बेची दिया जाएगा, तो ऐसे सिती में किसी भी वस्तु को हम मद्देवर्ती वस्तु कहेंगे, और इसको हम final goods कहेंगे, intermediate goods includes goods purchased for resale, like milk purchased by a dairy shop, जो dairy है, वो भी जो दूद खरीद के लाते हैं, तो ये जो dairy वो खरीद दूद ला रहे हैं, बेचने के लो ला रहे हैं, तो ये क्या हमारा intermediate है, goods used for further production, like milk used for the making sweets, एक मिठाई वाला दूद खरीद रहा है, उसके लिए इंट्रिमीडियेट है, तो ये इसको आगे बेच करके value addition करेगा ने, इस दूद में, तो वो आपका final अंतिम बस्तू है, अगर एक sweets की दुकान पर है, मिठाई की दुकान पर है, वो दूद लेकर आ रहा है, तो फिर वो क्या है, वो आपका final goods है, sorry, intermediate goods है, production boundary की बात कर रहा है, जो मैं बार बार कह रहा था, यह सारी के सारी production boundary दिख रही थी आपको, यह production boundary है, अब यहाँ पर चीज़े finally consumer के पास पहुँच गई है, the concept of production boundary is a very significant to understand the difference between the intermediate and final goods, the production boundary is the line around the productivity sector, as long as goods remain the within the production boundary, they are intermediate goods and when our goods comes out of this boundary, it becomes our final goods, in the given diagram, there are the three production units like A, B and C, clear, तो यहाँ पर आपको बता गया है, कि यहाँ पर तीन boundary दिया था, जो boundary के अंदर है भी production का काम चल रहा है, वो हमारा क्या है, intermediate है, और जिसने production boundary को क्रॉस कर दिया, उसमें कोई भी काम होना बाकी नहीं है, तो वो हमारा क्या है, final goods है, यह चीज़ आपको सुन में आई, तो बात करते हैं किसी चीज़ के, बात करते हैं हम यहाँ पर differentiate की, final and consumer goods same होते हैं, बच्चे final goods हाँ, सारे consumer goods final goods होते हैं, और सारे के सारे capital goods final goods होते हैं, चीक है, बाब बार आप से किसी फर्म का example पूचीगा, फर्मे यह इस्तिमाल हो रहा है, वो इस्तिमाल हो रहा है, आप बस capital goods को छोड़के, जो भी बोलेगा न फर्मे, सब को आप intermediate ही बो लगेगा, यह 20 साल तक इसका इस्तिमाल करने रहा है, 10-15-20 साल तक, लंबे समय तक, बस वही capital goods है, सारे capital goods नहीं है, समझे, अब एक factory में electricity produce करने के लिए कोईले का इस्तिमाल हो रहा है, अब उस कोईले को थोड़ी बोलोगे, आप capital goods, वो तो अभी जला के राख कर देंगे समझे, तो call क्या, वो intermediate goods हुआ, समझे, clear है, आप उपने घर में हाथ सीक रहे हैं उससे, तो वो final goods हो गया, उस situation में, देखिए, डिफ्रेशेट करते हैं, बेसिस, क्योंकि देखिए, हर एक छोटो डिगोशन आपके मन में सवाल आता है, कि सार यह सवाल के 15 नमर का आएगा, बचे, आपने पिपर दिया है, आपको इसका experience है, आप semester 6 के student है, अब तक आप पहले 5 semester के paper आप दे चुके हैं, आपको पता है, कि एक सवाल कोई 15 नमर का कभी नहीं आता है, एक सवाल के अंदर 3 सवाल जोड़े होते हैं, दो सवाल जोड़े होते हैं, जो 15 नमर का आपका ब क्लिर एड़ी? अब सामें देखिए सीच को, तो differentiate between the final goods and intermediate goods, meaning, final goods refer to those goods which are used either for consumption or investment, यह हमने इसके definition हैं पड़ा लिया, intermediate goods, intermediate goods refer to those goods which are used either for resale or for further production in the same year, nature, they are include in the both national income and domestic income, इसको national income में शामिल करेंगा ना final goods को, अभी मैंने बताया था, क्लिर हैं? लेकिन intermediate goods को national income मन्दर शामिल नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? क्यों नहीं करेंगे? intermediate goods को national income मन्दर शामिल? बताये, final goods को तो करेंगे national income मन्दर शामिल, बर intermediate को क्यों नहीं करेंगे? जब फाइनल को करी रहें तो सारा ही आ गया ना वो पीछे से लिगा अभी तक का आ गया तो फाइनल में तो सब कुछ काउंट होता है इंट्रिमीडिट में करके डबल काउंट ही नहीं हो जाएगी तो यह आपका जो है आपका इनक्लूट नहीं होता है डिमांड दे हैं डिरेक डिमांड fajल दे आफेर डिमांड डिमांड कंटें नहीं होगेश की जफ् BBQ डिमांड कि मांघे जाएगा साटाइगा नहीं समझा अभी तो फाइनल गूर्स की जदे जदा होगी और जादु होगी जुआ है वैल्य एडिशन फाइन गुट्स में और वैल्य एडिशन नहीं होता है अपने घर पे फोन ला करके उसको ज्यादा है बेचनी कोशिच करो बेच पाओगे नहीं बेच पाओगे इंट्रमेडियर के सुच्वेशन में इसमें जो वैल्य एडिशन होता है दे आर नोट रेडिव एडिट गुड्स प्रश्चन मांडरी डे हैव क्रोस्ट अप्रश्चन मांडरी जब आपके घर में कोई टेल्वीजन लेकर के आगे तो कंपनी भागा के पीछ वीचे नियाग कि फाइनल गुड्स में सारे चीजें और प्रश्चन मांडरी के सांसा कुछ क्रॉस कर चुकी हो समझें समझें आप आपने कपड़ा पैन रखका वह आगे घर पे बोलें कपड़ा दो इसमें थोड़ा सा और कलर करना रह गया था अर रह भी गया था तो वह नहीं करें समझ है नहीं समझे तो यह प्रश्चन मांडरी को क्रॉस कर चुका जब फाइनली आ गया तो बड़ यह अभी इस में प्रश्चन मांडरी इसमें होता रहता है कैसे देखिए गा दिवाले में गिफ्ट दिखते हैं बड़ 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 गिफ यह से बड़ बड़ पैकट होते ह तो उसमें कुछ काम और कर देते हैं उसको चमक दमक दिखा करके और फिर वैल्यू अडिशन करके बेदेते हैं तेन सुगह लाटे हैं समझें समझें तेकि शिक्षाधाम वाले जो है न वह अपने स्टाप को ऐसे चीज़ें नहीं देते हैं वह बहुत बहुत भारी ब्रकम गिफ्ट देते हैं हां जे मिल्क पर्चेस भाई हाउस होल्ड फॉर कंजंप्शन कार पर्चेस भाई एजन इंवेस्टमेंट समय आए नहीं आए आपको आगे देखें मिल्क यूज्ट इन डेरी शॉप फॉर रिसेल यह सारी चीज़े क्या ए है जब आए नहीं है आपको आउस्टमें में कुछ इस्टाब आपके नहीं था तो ऐसा दोका धरी सचा कुछ दोई ना कि क्लियरे जी भई समझ में आ रहा है आपको यह बताए जिरह अध्यानक एगा रेफल चल रहा है भई या भी बच्चे एंडरोड नहीं हुए है कुछ बच्चे जो आपके फ्रेंड्स होगे रहा है रेफल के अंदर लेकर करे आए आपके पास नंबर है उसका बेनिफिट कर या यह कम से कम आपका फीस फ्री हो जाए समझ रहे ना बीच-बीच में फोड़ा सा जरूरी भी है समझ माहिए जी आपको कि क्लियर रहे है हां जी आइटम्स कटेग्राइज अजा इंट्रेमेंडियर प्रलॉट्ट्स एंड़ फाइनल गूर्स है पेपर क्लियर जी सब्सक्राइब को अब कुछ एक्जामपल ऐसे लेते हैं जो कि पीछे से भी लिए गें और अभी आपकी करेंट एक्जामपल भी लिए गें कुछ सीवेशी से उठाएगें जो पेपर पूछने अच्छे एक्जामपल जो लिए गया आपकर कॉंसेप्ट क्लियर करने के लिए इस एक्जामपल को लिया गया कॉंसेप्ट क्लियर होना चीए फिर आपके पास है पेपर परचेस भाया पब्लिशर बताए क्या होगा यह पाब्लिशर पब्लिशर है वो पेपर खरीद करके लाता है कि लास रुख गई है क्या सब की अच्छा है यहां पर अक्षे चेह रहे हैं कि क्लास रुख गई है Mizraak, कि सब्सक्राइबल कि सब कुछ ठीक है चलिए आए कंटेन्यू करते हैं कि पिपर पर्चेस बाया पब्लिशर यह एक इंट्रमीडियर गुर्स है क्योंकि पब्लिशर क्या करेगा इस पेपर पे पब्लिश करके बुक को और आगे रिसेल कर देगा उसके लिए अधर रोमेट्रियल है ठीक है है आगे फनीचर पर्चेस बाया स्कूल स्कूल फनीचर पर्चेस कर रहा है उसके लिए क्या है भाई यह वो अभी स्कूल को चाप्राइबट चाप गवर्मेंट तो फनीचर करके वो डैक्स लोडी बेसते हैं कि मेरी बात समझे रहें आप वो फनीचर को था कैपिल यूज वो लंबे-लंबे समय सालों तक उसका इस्तेमाल करते रहते हैं पर चेस बाइब हाउसोल्ड फाइनल गूड्स तो यह सारे एक्जामपल से आपको क्लिर हो जाने चीए कि गूड्स इंट्रमीडियर फाने ले परचेस ऑफ राइस बाइब ग्रोसरी शॉप इंट्रमीडियर कोल यूज बाइदा मैनुफेक्ट्रिंग फर्म यह क्या है उस कर रहे हैं आज के इतने रहने देते हैं और नेस क्लास ठोड़ा सा पहले करेंगे पांच-दस के आसपास पांच-पांच-पांच-पास और तक ही आपको पूरा एगंटा मिल पाए कि अगली क्लास का टाइम भी बैक-टु-बैक हो जाता है चेकर जी फिलाल आप पाइनल इ अगली क्लास में आपकी जो क्वाईरी है जो हैंड रेस कर रहे हैं सचीन एक के पास बैए नंबर भी आप वैस्से भी पूछ लीजिएगा अब आगे कल मैं आपको पूरा मोका दोंगा ठीक है जी थैंक यू जी थैंक यू सो मच मिलते हैं फिर अगली कक्षा में स्पीड कैसे हम आगे बढ़ाएं इसके बारे में मैं बात करूँ है इसको यह आपको लिखने से प्रैक्टिस करने से ही होगा अपना मोक टेस्स देने से ही होगा ठीक है जी मिलते हैं अगली कक्षा में थैंक यू जी थैंक यू सो मच